हाय, अगली बात अपन लोग करेंगे प्रोटीन के सेकेंडरी स्ट्रक्चर के बारे में। पिछले वीडियोस तक मैंने आपको प्राइमरी स्ट्रक्चर क्या होता है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर क्या होता है, टर्शरी स्ट्रक्चर क्या होता है और क्वाटरनरी स्ट्रक्चर क्या होता है, इन चारों के बारे में कुछ कुछ बातें कही थी। मैंने कहा था भाई ये जब भी कहो तो आप कहना कि ये सेंटेंस है, कोई वाक्य के बारे में आप बात कर रहे हो कि आपने अमाइनो एसिड की सीक्वेंसेस को एक स्पेसिफिक तरीके से रख दिया और जो ये ऑर्डर रखा है उसको आपने बोला है कि भाई ये प्राइमरी स्ट्रक्चर है। जब कभी हम रेखीय सेंस में बात करेंगे कि चीज़ों को लीनियर सेंस में हमने रख दिया है। जब कभी भी हम थ्री डी कंफर्मेशन के सेंस में बात कर रहे हैं कि ये जो प्राइमरी स्ट्रक्चर है ये अपने आप को थ्री डी में कैसे फोल्ड कर लेता है, कैसे उनको मिला लेता है, कुछ नई संरचनाएं बनाने का प्रयास करता है, तो उसको बोलते हैं सेकेंडरी स्ट्रक्चर। और यहाँ एक मुख्य चीज की बात करेंगे कि इस जगह पर जो डोमिनेंट चीज होती है वो होती है हाइड्रोजन बॉन्ड्स। ऐसी बातें मैं आगे थोड़ी देर बात करने वाला हूँ। जब कभी भी टर्शरी स्ट्रक्चर होगा तो हम कहेंगे कि ये जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर है अपने आप में किस प्रकार से फोल्ड होते हैं और किस प्रकार से डाइसल्फाइड बॉन्ड या दूसरे बॉन्ड्स की मदद से एक संरचना, अंतिम स्थायी संरचना, एक स्थायी संरचना बनाने का प्रयास करते हैं। ध्यान दीजिएगा, यहां तक कोई चीज स्थायी नहीं है। अगर एक प्राइमरी स्ट्रक्चर को आप कहेंगे यार पता नहीं कब टूट जाए, सेकेंडरी स्ट्रक्चर कोई भी मजे की बात है पांच से लेके पंद्रह अमाइनो एसिड तक के ही होते हैं, ये याद रखना है, बड़ी प्यारी सी बात है। पांच से पंद्रह अमाइनो एसिड तक की चीज होती है सेकेंडरी स्ट्रक्चर, और कई सारे सेकेंडरी स्ट्रक्चर मिलकर एक बनाएंगे टर्शरी स्ट्रक्चर, जिसके मिलने मैंने शब्द बोला होगा कि ये एक चैप्टर है, एक आपका अध्याय है। अगर मैं कह रहा हूं यहां वाक्य है तो असल में इसके लिए हम कहेंगे कि ये, ये कोई ना कोई पैराग्राफ है। बड़ी प्यारी बात। तो वाक्य फिर पैराग्राफ, और पैराग्राफ से क्या बनता है, अध्याय। लेकिन जब बहुत सारे अध्याय एक साथ मिल जाते हैं तो उसको बोलते हैं किताब। कुछ ये मामला होता है आपका क्वाटरनरी स्ट्रक्चर का। हमने कहा कई सारे जो अध्याय हैं उन अध्यायों को आप नॉन कोवेलेंट इंटरेक्शन की मदद से जोड़ना शुरू करो। एक अध्याय, दूसरा अध्याय, तीसरा अध्याय, और नॉन कोवेलेंट इंटरेक्शन से एक दूसरे के साथ जुड़ जाएंगे तो ये एक अगेन ये एक क्रियात्मक संरचना बनाएंगे, फंक्शनल चीज बनाएंगे जिसकी मल्टीपल सब यूनिट्स होंगी, कई सारी सब यूनिट्स होंगी। यहां पर ये स्थायी संरचना हो सकता है क्रियात्मक हो, लेकिन हर जगह क्रियात्मक होगी ऐसा कोई जरूरी नहीं है। जैसे अगर मैं आपसे बात करूं कि हीमोग्लोबिन की चार यूनिट होती हैं, अकेली संरचना को देखा जाए किसी एक अल्फा ग्लोबिन को या बीटा ग्लोबिन को अकेले को, तो वो हीमोग्लोबिन नहीं है, ऑल्दो हीमोग्लोबिन का हिस्सा है, लेकिन अकेले सेंस में देखा जाए तो वो स्टेबल तो हो सकता है लेकिन क्रियात्मक नहीं हो सकता। लेकिन ये मामला है जब क्वाटरनरी स्ट्रक्चर बन रहा है। अगर ये मामला किसी टर्शरी स्ट्रक्चर का होता, जैसे मैं कहूंगा कि मायोग्लोबिन, ये एक टर्शरी स्ट्रक्चर है और स्थायी भी है और मजे की बात है क्रियात्मक भी है। तो क्रियात्मक होना ना होना ये एक अलग बात होती है, लेकिन हम यहां पर कुल मिलाकर एक और शब्द यहां पर कह सकते हैं कि ये एक सिंगल पॉलीपेप्टाइड होता है, एक अकेला प्रोटीन होता है। और यहां पर हम कहेंगे यहां पर कई सारी कई सारी सब यूनिट इसको बनाने में पार्टिसिपेट कर रही होती हैं। तो एक बहुत अब सामान्य सा अंतर हम लोग बात कर लेते हैं। शुरुआत वापस से करते हैं कि प्रोटीन का जो पेप्टाइड बॉन्ड के माध्यम से एक अमाइनो एसिड दूसरे अमाइनो एसिड से लीनियर सीक्वेंस बनाते हुए जुड़ता है। और जब कभी भी हम पेप्टाइड बॉन्ड के बारे में बात करते हैं तो पहली चीज याद रखना, केमिकल बॉन्ड है, कोवेलेंट बॉन्ड है, जिसमें कि एक अमीनो एसिड का अल्फा अमाइनो ग्रुप और दूसरे अमीनो एसिड का कार्बोक्साइल अमाइनो एसिड के बीच में एक विशेष प्रकार से क्रिया होगी। इस प्रकार से वाटर रिलीज होगा और वाटर रिलीज होने से जो ये संरचना क्रिएट हो रही है, ये वाली चीज कहला रही है आपकी पेप्टाइड बॉन्ड। बड़ी प्यारी बात। हमने कहा यार चलो ये तो बड़ी आसान सी आसान सी बात है, लिखा कैसे जाएगा। सपोज मैंने आपका नाम लिख दिया, it is Deepti, D I P T I, Deepti. D मतलब एस्पार्टिक एसिड, आई मतलब आइसोल्यूसिन, पी मतलब प्रोलिन, टी मतलब थ्रियोनिन और ये हो गया वापस आइसोल्यूसिन। अगर किसी भी रेखीय अनुक्रम में अमाइनो एसिड को लिखा जाएगा तो ये पूरी की पूरी कहानी हमेशा ऐसे होगी कि इसका लेफ्ट हैंड साइड पर आप हमेशा अमाइनो ग्रुप लिखोगे और राइट हैंड साइड पर सी डबल एच लिखोगे। आपने कहा हाँ यार ये बात तो सही है, लेकिन जब इस लेफ्ट हैंड साइड वाले के एन के बारे में बात होगी और इसके सी के बारे में बात, इसके सी के बारे में बात होगी और इसके एन के बारे में बात होगी तो वो असल में यहाँ बन रहा होगा। इसी प्रकार से इसका सी और इसका एन होगा। अगर मैं सही ढंग से यहाँ पर बनाऊं इसको तो ये जो सी है, ये वाला सी ये यहाँ होगा, ध्यान से देखिएगा इसको, और यहाँ वाला जो एन होगा वो असल में इसका होगा। कुछ ऐसा ही कह सकते हैं आप। इसको नीचे वाले को मिटा देते हैं थोड़ी देर के लिए। और ऐसा ही अगले वाले में होगा, यहाँ पर ये सी होगा और यहाँ पर ये एन होगा। ऐसे करते करते ये हो गया सी और यहाँ का होगा एन। तो जब कभी भी हम पेप्टाइड श्रृंखला को लिखेंगे तो बाईं ओर हमेशा अमीन, अमीनो ग्रुप लिखा जाएगा और दाईं ओर आपका सी डबल एच लिखा जाएगा और इस प्रकार से आप चीजों को बनाओगे। आ, बोला कैसे जाता है, बोलने का बड़ा गजब का मामला याद रखना है। सपोज मैंने बोला है suppose S L F, S L F, serine leucine phenylalanine. अगर इसको बोलोगे ट्राई, इसको बोलते हैं ट्राइपेप्टाइड। मजे की बात है, तीन पेप्टाइड नहीं है, तीन अमाइनो एसिड नहीं है। ट्राइपेप्टाइड को बोलोगे तो कैसे बोलोगे, सेरेनिल, ये बोलने का स्टाइल भी याद रखना है, ल्यूसिनिल फिर लास्ट वाले को पूरा नाम बोला जाता है फिनाइल एलेनिन। ये नोमेनक्लेचर इंटरनेशनल, इंटरनेशनल नोमेनक्लेचर कि कभी भी आप किसी प्रोटीन को बोलोगे तो लास्ट वाला अमीनो एसिड को तो आपको पूरा बोलना है, उसके पहले वालों को सबको कार्बोक्साइल सेंस में बोलना है, सेरिनिल है ना, ल्यूसिनिल एंड देन फिनाइल। अगर मैं कहता कि नहीं नहीं यार कुछ और नाम बोलो, मैंने बोला ई सी जी, तो ई फॉर ग्लूटामिल सिस्टीनिल ग्लाइसिन। बड़ा प्यारा सा मजेदार सा।